जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे साथियों, आ चुके हैं एक और ज़बरदस्त नई भर्ती के साथ। कौन सी भर्ती है दोस्तों आपके लिए ये आई है साथियों? खबर आई है, ताज़ा Breaking news आई है। खबर क्या आई है कि राजस्थान चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती 2024 को लेकर के बड़ी अपडेट सामने आई है। उस अपडेट को मैं आपको अच्छी प्रकार से समझाऊंगा और स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिखाएंगे। जो भी Breaking news आई है, जो ताज़ा खबरें आई हैं, वो खबरें हम अच्छी प्रकार से स्क्रीन के ऊपर क्लियर करेंगे। एक भी डाउट आपका नहीं रहने वाला है। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती है जो 60,000 पदों पर भर्ती होगी साथियों। 60,000 पदों पर यह भर्ती की जाएगी। पहले इसकी योग्यता 5वीं 8वीं पास रहा करती थी, लेकिन अब इसकी जो योग्यता है वो 10वीं पास कर दी गई है। और पहले ये भर्ती इंटरव्यू के आधार पर होती थी, अब इस भर्ती में एग्जाम लिया जाएगा और फिर ये आप इसमें चयन हो पाएगा, आपका सिलेक्शन हो पाएगा आपका। इसमें एग्जाम भी होगा, योग्यता को भी बढ़ाया गया है, 10वीं पास योग्यता की गई है। 60,000 पदों पर यह चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती की जाएगी, जो कि सरकारी स्कूलों में भी है, हाई कोर्ट में, हर जगह चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की जरूरत पड़ती है। पूरी जानकारी को समझेंगे एकदम आसान और सरल भाषा में। जो ताज़ा खबर आई है वो खबर भी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाऊंगा और आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है, कोई शंका संकोच हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आपका जवाब जरूर देंगे। तो चलो शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं राजेश गुजर स्वागत करता हूं आप सभी प्यारे साथियों का Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल में। आओ जी फटाफट से इसकी पूरी जानकारी को देख लेते हैं। अभी तक आप नहीं जुड़े हैं चैनल से तो फटाफट से Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी भर्तियों की जानकारी दी जाती है। चलो शुरू करते हैं। जो खबर आई है, ताज़ा खबर, उसको हम अच्छी प्रकार से समझेंगे भाई। राजस्थान चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती 2024-25, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी पदों की संख्या 60,000 बताई जा रही है। 60,000 पदों पर यह भर्ती होगी। इसकी योग्यता पहले तो 5वीं पास और 8वीं पास थी, लेकिन अब साथियों इसको बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, 10वीं पास योग्यता कर दी गई है। परीक्षा से होगा चयन। पहले तो इंटरव्यू वगैरह होता था, लेकिन साथियों अब जो है वो इंटरव्यू नहीं होगा, अब सीधा ही एग्जाम लिया जाएगा। भाई तैयारी कर लेना। बिना सीईटी के यह भर्ती होगी, इसमें सीईटी की कोई ज़रूरत नहीं होने वाली है, क्योंकि सीईटी तो 12वीं पास करोगा जाना चाहिए ना। अब तो सीधी 10वीं पास होगी, सीधी 10वीं पास हम तो बिना सीईटी दो फटकारो। बिल्कुल साहब।
शॉर्ट नोटिस जारी। शॉर्ट नोटिस जारी क्या है, जो भी खबरें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। महिला और पुरुष दोनों इसमें आवेदन कर पाएंगे। जैसे ही ये भर्ती आएगी, इसका नोटिफिकेशन जारी होगा तो इसमें आप फॉर्म भर सकते हैं। महिला और पुरुष दमादम फार्म लागेगा ठोक कराने। 10वीं पास जितने भी कैंडिडेट हैं वो सारे फॉर्म भरेंगे, चाहे कोई खेती करते हुए, कोई गाड़ी चलाते हुए, कोई ट्रक चलाते हुए, वह भी फार्म भर देगो, क्योंकि पद ही ऐसा है। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी सब बनबो स्वामी, सब लगाऊंगा फॉर्म। ठीक है साहब, आ जाओ अब इसकी खबर को देखते हैं फटाफट से। जो भी खबरें हैं वो मैं आपको अच्छी प्रकार से समझा दूंगा। ये देखो भाई जी, राजस्थान की खबर आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पर अच्छी प्रकार से समझ सकते हैं आप। Breaking news है साथियों, 60,000 भर्तियां चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की निकलेंगे, यानी कि 60,000 पदों पर यह भर्ती आने वाली है, जो कि जी राजस्थान की खबर है। आप अपना आराम से देख सकते हैं, जी राजस्थान चैनल पर ये चीजें हुई हैं। कैबिनेट बैठक जो हुई थी उस बैठक में जो भी निर्णय लिए गए थे उनको सारों को मैं आपको अच्छी प्रकार से सबूत दिखाऊंगा। ठीक है जी, दूसरी खबर ये देखो, दूसरी ये खबर देख सकते हो आप आराम से। 7,000 वाहन चालकों की भर्ती करेगी राजस्थान सरकार, यानी कि साथियों 7,000 वाहन चालक ड्राइवरों की भी भर्ती की जाएगी, उसको भी आप देख सकते हैं। अगली जो खबर है वो मैं आपको ये दिखा देता हूं। इसमें देखो भाई, ये जो खबर है साथियों, ये देखो, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती के लिए 10वीं पास है योग्यता, यानी कि इसमें 10वीं पास योग्यता कर दी गई है, जो आप आराम से देख सकते हैं। जी राजस्थान की ये खबर है साथियों, बिल्कुल दिया कुमारी जी ने आदेश जारी कर दिए हैं। अब हम पूरी जानकारी को समझेंगे अच्छी प्रकार से। ये इसमें भी ये खबर दे रखी है जो आप आराम से देख सकते हैं। फर्स्ट इंडिया की न्यूज है, 29 सितंबर 2024 ताजा खबर है साथियों। इसमें भी ये बात की गई है जो आप आराम से देख सकते हैं। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती में योग्यता 10वीं पास की गई है साथियों, ठीक है। और अब चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती लिखित परीक्षा से होगी, तो ये बात यहां पर भी लिखी हुई है। देखिए इसमें मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की अध्यक्षता में हुई आज कैबिनेट की बैठक में लिए गए बड़े फैसले। उप मुख्यमंत्री ने दिया कुमारी जी और मंत्री जोगाराम पटेल ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया रिप्स 2024-25 के तहत, यानी कि ये कैबिनेट बैठक हुई थी साथियों, उसमें यह बताया गया है आने वाले 5 साल में कुल 5 लाख भर्ती होंगी। इसको लेकर के हर एक साल में 1 लाख भर्ती का प्रयास है। सरकार इस साल 60,000 भर्ती कर रही है। अच्छी प्रकार से समझ सकते हो भाई। और ये पूरे के पूरे जो भी है नोटिस, ये आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएंगे। Omveer Rojgar के टेलीग्राम को सभी साथी ज्वाइन जरूर कर लें, वहीं पर आपको प्रूफ मिलता है, वहीं पर आपको सबूत मिलते हैं। ठीक है साहब। अच्छा, अब हम अगली खबर की बात करते हैं जो ये रही, आप अच्छी प्रकार से देख सकते हैं। जो खबर है मैं आपको क्लियर करूंगा। जैसलमेर में 2600 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट लगेगा। उद्योगों के लिए नहीं काटेंगे खेजड़ी और अन्य पेड़, यानी कि भैया अब उद्योग लगाएंगे, है ना, इंडस्ट्रीज एरिया है, उद्योग वगैरह लगाएंगे, कल कारखाने आएंगे तो उसमें पेड़ों को नहीं काटा जाएगा। पेड़न बक्सिंग, खेजड़ी का पेड़ काट दिया तो फिर वाई बिश्नोई संप्रदाय हो जाएगा आंदोलन, है ना। बिल्कुल। चतुर्थ श्रेणी और ड्राइवर भर्ती के लिए होगा रिटन एग्जाम, यानी कि साथियों जयपुर से खबर आ रही है, भजन लाल सरकार का फैसला है। राजस्थान में अब चतुर्थ श्रेणी और ड्राइवर की भर्ती लिखित परीक्षा के माध्यम से होगी। कर्मचारी चयन बोर्ड यह परीक्षा करवाएगा, यानी कि कर्मचारी चयन बोर्ड ही थारी परीक्षा करवाओगो, यह भी ध्यान रख जो। परीक्षा की तैयारी करो बढ़िया तरीका से, अभी से लाग जाओ थे तो, क्योंकि अब खबर आ गई तो भर्ती तो निकलेगी, आवेदन तो शुरू होगा कदे ना कदे तो नोटिफिकेशन आवेगो। आवेदन अभी शुरू नहीं हुए हैं, कोई भी भाई बहन कंफ्यूज ना हो जाए, आवेदन शुरू नहीं, ऐसे मत समझ जाना कि साहब आवेदन शुरू होगा कि फार्म भरवा लगा के मान तो बता दो ना, अभी फॉर्म कुछ भी कौन शुरू हुआ, अभी तो खबर ही आई है, खबर आप देख लीजिएगा अच्छी प्रकार से। उसके बाद में जैसे ही कोई सरकार द्वारा नोटिस आएगा वो नोटिस भी हम आपके साथ में साझा कर देंगे, आपको सारी चीज़ें बता देंगे। अगली खबर देखो, आगे की बात करते हैं। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए 10वीं पास होना अनिवार्य होगा। पहले इसकी न्यूनतम योग्यता 8वीं पास थी, लेकिन इसके साथ ही जैसलमेर में 2600 मेगावाट का ये ठीक है, ये बात अलग है। पहले जो इसकी योग्यता थी वो 5वीं पास प्लस 8वीं पास, यही तो थी, लेकिन अब क्या हो गया भाई, 10वीं पास इसकी योग्यता कर दी गई है। ठीक है जी। अगली बात ये रही, यहाँ पर देख लीजिए, रविवार को हुए कैबिनेट की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए अब शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास कर दी गई है, पहले ये 8वीं पास थी, अब इसको 10वीं पास कर दिया गया है। कैबिनेट मंत्री जोगाराम पटेल ने कहा कि प्रदेश में 60,000 चतुर्थ श्रेणी और 23,000 ड्राइवर के पद खाली पर चल रहे हैं। भजनलाल सरकार की कैबिनेट बैठक खत्म हो चुकी है। बैठक में किरोड़ी लाल मीणा भी शामिल हुए हैं। कैबिनेट मीटिंग के बाद प्रेस वार्ता में मंत्री जोगाराम पटेल ने कहा कि प्रदेश में अब चतुर्थ श्रेणी और ड्राइवर की भर्ती लिखित परीक्षा के माध्यम से होगी। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए 10वीं पास होना अनिवार्य होगा, पहले न्यूनतम योग्यता 8वीं पास थी। ठीक है साहब, ये है ताजा खबर जो मैंने आपको अच्छी प्रकार से समझा दी है। 60,000 पदों पर चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भर्ती आएगी, जिसमें योग्यता 10वीं पास है, बिना सीईटी की भर्ती होगी। एग्जाम आपका होगा, सिलेबस भी जारी करेंगे, सिलेबस जारी करेंगे तो उसके बाद ही आप तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और भैया ये भर्ती आपकी 60,000 पदों पर आए या ना आए, लेकिन कम से कम आपकी 40,000 पदों पर तो ये भर्ती देखने को जरूर मिलेगी। और अगर इतने पदों पर यह भर्ती आ जाती है तो राजस्थान की सबसे बड़ी भर्ती होगी। तो I hope आप अच्छे से समझ सकते हैं। अब एज वगैरह की भी छोटी मोटी जानकारी मैं आपको दे देता हूं भाई, है ना। एज देखो, एज तो राजस्थान में कोई भी भर्ती हो 18 से 40 साल तो होती ही होती है, छूट भी मिल जाती है, तो 18 से 40 तो मिनिमम मान के ही चलो, ठीक है। दूसरी बात साहब, वेतन की कौन बताया, वेतन देखो, वेतन तो इसमें भाई 5200 से 20,200 तो रहता ही रहता है, 5200 से 20,200 तो रहता ही रहता है, बाद में ग्रेड पे बढ़ता है तो उस हिसाब से वेतन भी आपका बढ़ता रहता है। ठीक है, ये चीज़ें हैं। तो I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि देश में जितनी भी भर्तियां निकलती हैं तमाम भर्तियों की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और एकदम आसान और सरल भाषा में संपूर्ण जानकारी के साथ आपको समझाते रहते हैं। जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी इसका नोटिफिकेशन जारी होगा, कोई भी खबर आएगी, सरकार द्वारा कोई नोटिस जारी किया जाएगा तो हम आपको तुरंत प्रभाव से साझा कर देंगे, शेयर कर देंगे, सारी चीज़ें बता देंगे। ठीक है साहब, फिर मिलूंगा एक और ज़बरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को जय हिंद, जय भारत।